मंगलवार को उतर परदेश के मुख्य मंत्री वे गौरक्ष पीठादिश्वर योगी दित्यनात ने युग पुरुष ब्रहमलीन महंद इग्विजनात की तरेपनवी ततर राश्टरंद ब्रहमलीन महंद अवैदनात की आठवी पुन्यतिति की ओपलक्ष में आयजित साप् इक श्रदाजली सामारों में भाग लिया इस अपसर पर मुख्य मंत्री योगी दित्यनात ने कहा कि स्रिष्टी प्रकृति पूर्वजो तथा विरासत के प्रति कृतक्ता का भाग सनातन धर्म संस्कृति की पहले विशिष्टा है सनातन हिंदु धर्म संस्कृति में यहीं क्रतक्ता का भाग हमें नंतर आगे बढ़ने की नई प्रेणा प्रदान करता है महंति गुजय नाच्ची महराज की त्रेपनवी पूर्णे तिथी पर माना प्रताप सिक्सा परिशाद और गोरक स्पीट की और से पुजय संतों की और से उन्हें बिनम्र स्रधान जली यहां पर अर्पित की गई बिगत एक सब्ता से एक कारिकरम यहां पर चल लाए है प्राता काली इन्सत्र में देश और समाज से जुड़ी भी जुलंत समस्याओं को ले करके एक समसामिक संगोष्ट कायुजन विगत एक सब्ता से यहाँ पर निरंदर चल लई थी और अप्राहन में यहाँ पर ग्यान यग्य की रूप में सिराम कथा कायुजन का सर्वन करने का अनंद यहाँ के सरधाल जनों को भी प्राप्त हो रहा है आज साइकालीन सत्र में साप्ता एक सिराम कथा ग्यान यग्य का दिराम भी होगा विभिन जन समसाई में एक विश्यों को ले कर के जन बातों को ले कर के महंत दिगवजे नाजी महराज ने महांत अवेदेनाजी महराज ने गोरक स्पीट के पुझे संतों ने अपना पूरा जीवन जिया था उनका अनुसरण करते हुए देज समाज और लोग कल्यान के उन प्रकल्पों को आगे बढ़ाते हुए कितना हम आगे बढ़े हैं कितना हमने कुछ किया है इन्ही सब बातों का अंकलन करने और अपने पुझे आचारियों की प्रतिकृत्गिता ग्यापित करने के लिए इसरधान जली सापताईक समारो का एक कारिक्रम गोरक स्पीट में प्रतिवर्स आयुजित होता है सनातन हिंदु धर्म इस बारे में हमें हमेशा एक नई पेड़ना प्रतान करता है हमारे यहां जब हरुमान जी लंका में जा रहे होते हैं तो उनसे मेनाक प्रवत के द्वारा जो प्रस्न पूछा जाता है वह सनातन धर्म की ही परिवासा पूछी जाती है चाकिर सनातन धर्म है क्या और उस समय उन्होंने बहुत सहस्ता के साथ एक बात कही थी कि किसी के द्वारा अगर आपके लिए कोई आप पे किरपा की गई है तो उसके प्रति कृत्गिता ग्यापित करना ही कृतेच प्रति कृतब्यम एसा धर्म सनातन है यानि सनातन धर्म किसी के द्वारा आप पर की गई कोई किरपा और उस किरपा के लिए कृत्गिता ग्यापित करना यह सनातन धर्म का पहला लक्षण प्रतिक सनातन धर्मावलंबी बहुत अच्छी तरीकी से जानता है समस्ता है कोई जीव होई जंतो इस त्रिष्टी चक्र का क्योंकि जीवन चक्र केवल मनुष्य से नहीं चलता है जड़ और चेतन दोनों का जब बहतर समने होता है जब जीवन चक्र चलता है जीवन चक्र को भी चलाने के लिए यहां पर पनस्पतियां भी हैं हर जियो जन्तु भी है इन सब के महत्तों को भी सनातन धर्म ने स्विकार किया है गोरक स्पीट की परंपरा सनातन धर्म की मुल्यों और आदर्सों की प्रतितु सदेव समर्पित भाव के साथ कारे करती रही है इसके साथ ही SIGSA के छेतर में स्वास्ति के छेतर में सेवा के विभिन परकल्पों को साथ में लेकर के लोक कल्यान के इन करिक्रमों के साथ निरंतर जुड़ी रही है महंत 1857 के प्रथम स्वातंतर समर के समय गोरक्स पीट में महंत गोपालनाजी गोरक्स पीडा दिस्वरवा करते थे बिटी सर ने उन्हें इसलिए ग्रफ्तार किया क्योंकि प्रथम स्वातंतर समर में जो करांधिकारी यहां पर देश की आजादी के लिए उस समय नेत्र तो प्रदान कर रहे थे मांद गोपालनाच जी पे आरूप लगा कि ये उन करांतिकारियों को प्रस्रे देते हैं उससे भी पहले जब भी आऊ सकता पड़ी हमारे पुज्य संतों की परंप्राने तो ये किसी भी मत पंथ संप्रदाय से जुड़े वे हो पुरे देश के अंदर सनातन धर्म की रक्सा करने के लिए हमेशा बढ़ चड़ करके भाग लिया देश के अंदर अखाड़ों की परंप्रा इसी बात का प्रतनित्तों करती है महंत दिगवजे नाजी महाराज ने गोरक स्पीट का ये सुरूप दिया उन्होंने महाणा प्रताब सिक्सा परिशद की अस्थापना करने में अपनी महिदी भूमिका का निर्वहन किया तो आज उनकी प्रतिकृतक्यता ग्यापित करते वे गोरक स्पीट और महाणा प्रताब सिक्सा परिशद उनकी पुणे स्मिर्थि को प्रतिवर्ष इसी उत्सार उमंग के साथ आयुचित करते वे उनकी प्रति कृतकिता ग्यापित करती है विद्वजणों की प्रति हिर्दै से धनेबाद ग्यापित करते वे पुझ्य महंत दिगविजयनाच जी महराज को कोट कोटी नमन करते हुए अपनी बिनमर सर्धान जली भी देता हूँ ओम संती